हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक ऐसी स्कीम के बारे में बताएंगे जिसमें 118 महिने में पैसा डबल हो जाता है उस स्कीम का नाम है के वीपी, मिन्स किसान विकास पत्र दोस्तों अगर आपने हमारा ये चैनल सस्क्राइब ना किया हो तो प्लीज इसको सस्क्राइब कीजिए और साथ में देवाए बेल बटन को प्रेस कर दीजिए अगर आप अपना पैसा डबल करना चाहते है तो पोस्ट ओफिस की किसान विकास पत्र बचट स्कीम आपके लिए बेहतर विकल्प हो सकती है यह स्कीम मात्र 118 महिने में आपके पैसे को डबल कर देती है आईए जानते हैं आखिद इस स्कीम में निवेश कैसे करेंगी इसके बेनिफिट क्या है और कोन इसमें निवेश कर सकता है किसान विकास पत्र क्या है एक तरह का परमान पत्र होता है जिसे कोई भी विव्यक्ति खरीच सकता है इसे वोंट की तरह परमान पत्र रूप में जारी किया जाता है इस पर एक तैय शुदा ब्याज मिलती है ब्याज दर समय समय पर सरकार संशोर्दित करती रहती है इसे देश भर में फैले डाग घरों से खरीदा जा सकता है एक जनवरी 2018 से इस पर साथ पर तीन फिजदी का ब्याज मिल रहा है साथ में और कौन सी सुविधाय मिलती है इस सरकारी योजना में आपके पास नोमिनेशन की भी सुविधा मोजूद है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को यह सर्टिफिकेट टांसफर किया जा सकता है एक पोस्ट ओफिस से दूसरे पोस्ट ओफिस में भी इसे टांसफर किया जा सकता है इसे देश के कुछ बेंकों से भी ओनलाइन तरीके से खरीदा जा सकता है कितनी राशी निवेश कर सकते हैं? किसान विकास पत्र में निवेश करने की कोई मेक्सिमम लिविट नहीं है हाला कि आपका न्यूंतम निवेश एक हजार रुपे का होना जाहिए आप एक हजार रुपे के मल्टिपल में कितनी भी राशी निवेश कर सकते हैं? मतला आप 1500 या 2500 या 3500 का निवेश नहीं कर सकते हैं यहाँ निवेश 1000, 2000 और 3000 के करम में होगा कोन खरीच सकता है इसे? जैसा की उपर बताया गया है कि देश में फैले डाग घर की किसी विब्रान से आप किसान विकास पत्र खरीच सकते हैं आप किसी बच्चे यानि माइनर के लिए भी इसे खरीच सकते हैं दो लोगों के नाम पर भी इसे खरीदा जा सकता है कितने समय बाद निवेश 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 की सला देते हैं कितने समय में डबल होता है पैसा अगर आप किसान विकास पत्र में पैसा लगाते हैं तो यह मोजूदा के 7.3% के सालाना ब्याजदर के हिसाब से 118 महिने यानि 9 साल और 10 महिने में डबल हो सकता है खरीदने के लिए चाहिए कौन से डोक्यूमेंट दो पासपोर्ट साइस फोटो पहचान पत्र में राशन कार्ड मत दाता पहचान पत्र पासपोर्ट आदि निवास परमान पत्र बिजली बिल, टेलिफोन बिल, बैंक, पासबुक आदि अगर आपका निवेश पचास हजार से जादा है तो इस अवस्था में पैन कार्ड जरूरी है आधार कार्ड, अक्टूबर 2017 में सरकार ने इसे अनिवारिय किया क्या इन्हें ओनलाइन दी ले सकते हैं? एक एपरेल 2016 से नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट और किसान विकास पत्र इलेक्ट्रोनिक फॉर्म के रूप में भी मिलने शुरू हो गए है इससे पहले यह सिर्फ छपे हुए परमान पत्र के रूप में मिलते थे हाला कि जो बैंक या पोस्ट ओफिस कोर बैंकिंग से नहीं जुड़े हुए है उन्हें प्रिंटिट सर्टिफिकेट जारी करने जी जूट दी गई है क्या लोन के लिए भी हो सकता है यूज? लोन अप्लाई करते समय किसान विकास पत्र का इस्तमयाल कोलेटरल के रूप में यूज किया जा सकता है लोन जारी करने से पहले देश के ज़्यादातर बैंक और फाइनेंशियल इंस्टिटूशन यह सर्टिफिकेट कोलेटरल के रूप में सविकार करते हैं टेक्स बेनिफिट भी मिलता है क्या? bankbazar.com की वेबसाइट के मुतावी किसान विकास पत्र पर आपको टेक्स बेनिफिट भी मिलता है इस स्कीम में सोर्स पर टेक्स नहीं करता है मतलब आपको मैचोर्टी का पैसा TDS कार्ट के नहीं दिया जाता है साथ ही यह स्कीम वेलत टेक्स के डायरे में भी नहीं आती है हाला कि आप ACC के तहत इसमें छूट नहीं हासिल कर सकते दोस्तों अगर आपको इस से रिलेटिड हमसे कुछ और जानना है तो आप कमेंट बुक्स में कोशन डाल कर पूछ सकते है थैंक्स फोर वोचीं